नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं आशुतोष तिवारी। क्या आपने कभी सोचा है कि इंसान किस हद तक गिर सकता है? आज समाज में जिस तरह की घटनाएँ हो रही हैं, रिश्ते के मर्यादाओं को तार तार किया जा रहा है, इसलिए लगने लगा है कि इंसानों में इंसानियत धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। Madhya Pradesh में एक खबर सामने आ रही है जहाँ दो छात्राओं से रेप का आरोपी मशहूर मॉडर्न ब्रेड और आटा कंपनी का संचालक धर्मवीर सिंह भदौरिया आखिरकार पुलिस गिरफ्त में आ गया है। ग्वालियर पुलिस ने मोबाइल लोकेशन के आधार पर उसे दिल्ली से दबोच लिया। आरोपी के खिलाफ एक नाबालिग और एक बालिग छात्रा के साथ दुष्कर्म करने का आरोप है। दुष्कर्म के दौरान आरोपी ने दोनों छात्राओं का अश्लील वीडियो बनाया था। इसी वीडियो को वायरल करने की धमकी देकर वह उनका अपने फ्लैट पर लगातार दुष्कर्म करता रहा। कुछ दिनों से जब एक छात्रा ने धर्मवीर के पास जाना बंद कर दिया तो उसने छात्रा के पिता की हत्या करने की धमकी दी थी। एक सप्ताह में दो मामले दर्ज होने के बाद रेप का आरोपी धर्मवीर ग्वालियर से भागकर दिल्ली पहुँच गया। उसने इस मामले में अग्रिम जमानत लेने की भी कोशिश की, लेकिन ग्वालियर पुलिस को कारोबारी के मोबाइल की लोकेशन मिल गई। पुलिस ने उसका पीछा किया। शुक्रवार को जैसे ही वह दिल्ली पहुँचा तो उसके पीछे पीछे पुलिस भी पहुँच गई और उसे गिरफ्तार कर लिया गया। बुधवार रात उत्तर प्रदेश के हमीरपुर की रहने वाली 18 साल की छात्रा ने गोला का मंदिर थाने में शिकायत दर्ज कराई। छात्रा ने आटा कारोबारी धर्मवीर सिंह भदौरिया के खिलाफ दुष्कर्म और ब्लैकमेल करने की शिकायत की। छात्रा ने शिकायत में पुलिस को बताया कि साल 2018 में रेलवे स्टेशन से घर जाने के दौरान धर्मवीर सिंह भदौरिया से उनकी मुलाकात हुई थी। कारोबारी ने उसे अपनी बेटी की तरह मानकर हर संभव मदद करने की बात कही थी। बाद में कारोबारी धर्मवीर ने छा, छात्रा को झांसा देते हुए कहा कि तुम मेरी बेटी जैसी हो, ग्वालियर आ जाओ, मैं तुमको यहां पढ़ाऊंगा। कारोबारी के झांसे में आकर छात्र साल 2019 के अगस्त महीने में ग्वालियर आ गई। ग्वालियर में छात्रा ने बारहवीं में दाखिला ले लिया और एक हॉस्टल में रहने लगी। छात्रा के मुताबिक 25 अगस्त 2019 को कारोबारी ने उसे मिलने के लिए बुलाया। आरोपी छात्रा को हॉस्टल में कार में गोला का मंदिर ले आया। यहां रजनीगंधा अपार्टमेंट में बने आटा कंपनी के दफ्तर में ऊपर फ्लैट में ले गया। आरोप है कि फ्लैट में कारोबारी ने छात्रा को कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ पिला पिला दिया। इसके बाद छात्रा के साथ दुष्कर्म किया। जब छात्रा ने विरोध किया तो उसके पिता की हत्या कराने की धमकी दी। घटना के बाद कारोबारी छात्रा अश्लील वीडियो के जरिए भदौरिया ने छात्रा को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। वो छात्रा को धमकाकर वो शनिवार अपने हर शनिवार अपने फ्लैट में दुष्कर्म करने लगा और छात्रा विरोध करती तो कारोबारी छात्रा के अश्लील वीडियो फोटो वायरल करने की धमकी देता था। आखिरकार परेशान होकर छात्रा ने बुधवार रात गोला का मंदिर थाना में शिकायत की। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला पंजीबद्ध कर लिया। बेटी बनाकर भरोसे में इस आरोपी ने पहले छात्रा को लिया और फिर दुष्कर्म किया। इससे जाहिर है कि ऐसे तमाम जो समाज में ऐसी घटनाएं हो रही हैं, रिश्ते और मर्यादाओं को तार तार किया जा रहा है, लेकिन फिर भी जरूरत है कि इन तमाम घटनाओं पर सख्त कार्यवाही करने की पुलिस प्रशासन को भी इसमें ध्यान देना चाहिए और इसके साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा इन केसों में इजाफा देखने को न मिले और इन घटनाओं में पुनरावृत्ति ना हो, इसके लिए कुछ न कुछ विचार जरूर करना चाहिए।